Hello everyone, मैं हूं ममता और स्वागत है आपका Kalakari Hub में।
फ्रेंड्स, कोई भी pulao बनाते हुए हमें सबसे पहले चावल चॉइस करना है, कौन सा चावल लेना है। वैसे तो आप किसी भी चावल से pulao बना सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छे pulao बनते हैं बासमती चावल से। तो ये मैंने बासमती चावल लिए हैं, ये देखिए, मैं थोड़ा पास से दिखाती हूँ आपको। और ये बहुत ही आसानी से किसी भी ग्रॉसरी शॉप पे मिल जाते हैं। तो ये मैंने एक कटोरी बासमती वाले चावल लिए हैं, इसको अच्छे से धो लेंगे। तो फ्रेंड्स, इनको मैंने अच्छे से दो से तीन बार धो लिया है। ये बहुत ज़रूरी पॉइंट है, चावल को अच्छे से धोएं। और फिर इसमें हमें कितना पानी डालना है, ये भी एक बहुत ज़रूरी पॉइंट है pulao को खिला-खिला बनाने के लिए। तो यहाँ हमने जिस कटोरी से चावल को मेज़र किया था उसी कटोरी से हम पानी मेज़र करेंगे। तो ये एक कटोरी पानी लिया है हमने, ये हम इसमें डाल देंगे। वैसे तो अधिकतर चावल में यही मेज़रमेंट होता है कि एक कटोरी चावल है तो दो कटोरी पानी, और उसमें भिगो कर रख दें उसी पानी में, और फिर उसमें ही बना लें, एक्स्ट्रा पानी नहीं डालने की ज़रूरत है। लेकिन कभी-कभी चावल के टेक्सचर पर डिपेंड करता है, चावल पुराने होते हैं या नया चावल आया है या कोई और ब्रांड का चावल है, तो ये भी उस बात पर निर्भर करता है कि चावल में कितना पानी हो। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर नॉर्मल बासमती का चावल लिया था, जो अधिकतर यूज़ होता है अपने घरों में और किसी भी ग्रोसरी शॉप पे मिल जाता है। इसको मैंने आधा घंटा भिगो कर रख दिया था और अभी मैंने इसको गैस पर रख दिया है पकने के लिए। तो चलिए अभी चावल को हमें पकाना कैसा है ये भी ध्यान देंगे। तो गैस का फ्लेम हाई है और ढक्कन को हमने ढक दिया है। बस एक उबाल आने देंगे तेज आंच पर, बीच बीच में देख लें। और ये देखिए अच्छे से एक उबाल आ गया है और अभी हमने गैस का फ्लेम कम कर दिया है और ऊपर से ढक्कन लगा दिया, लेकिन पूरा नहीं ढका, थोड़ा सा गैप छोड़ दें इसके बीच में और कम आंच पर पकने दें। चलिए दूसरी तरफ हमने कढ़ाई रख ली है और इसमें सरसों का तेल डाला है, दो बड़ा चम्मच। हमें ये चावल सरसों के तेल में ही बनाने, ज़रूर ध्यान रखें। अभी तेल को अच्छे से गर्म कर लें धुआं निकलने तक, और फिर उसमें तेज़पत्ता, हरी इलायची, जीरा डाल दें और उनको चटकने दें। फिर हमने ये कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, ये बादाम और काजू हैं। बादाम को बीच में से दो पीस कर लें और काजू के भी दो पीस कर लें और काजू बादाम को हल्का सा रोस्ट कर लें बस कुछ सेकंड के लिए। और फिर इसमें डालेंगे सब्जियां। तो सब्जियों में हमने लिया बारीक कटा प्याज, गाजर, शिमला मिर्च और बीन्स। इसमें से कोई भी सब्जी आप स्किप भी कर सकते हैं। और हमने डाल दिया है बारीक कटा हुआ प्याज इसमें। काजू बादाम को ज़्यादा नहीं भूनना है, वो प्याज के साथ भी भुन जाएंगे, बस कुछ सेकंड के लिए भूनना है। और चलिए अभी थोड़ा सा चावल को देखते हैं। चावल बढ़िया से पक गया है, बस इसको मिक्स करेंगे। थोड़ा सा गीला गीला है और बस गैस का फ्लेम ऑफ करके ढक के रख देंगे इसको। ये अपने आप पक जाएगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा, एकदम खिला खिला pulao बनेगा। तो चलिए इसको हमने रख दिया। अभी कढ़ाई की तरफ देखते हैं और प्याज भी हमारा हल्का हल्का ब्राउन हो गया है, बहुत ज़्यादा ब्राउन भी नहीं करना है इसको। अब हम इसमें डालेंगे गाजर।
गाजर थोड़ा सा टाइम लगाएगी पकने में और बीन्स भी ज़्यादा टाइम तो नहीं लगाएगी, लेकिन इन दोनों को हम पहले डालेंगे और इनको अभी तेज़ आंच पर हम थोड़ा सा चला लेंगे, भून लेंगे। और इनको भी हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, क्रंचीनेस रखना है अपनी वेजिटेबल्स में। तो चलिए कुछ मिनट हो गए हैं उनको पकते पकते। अब हमने इसमें शिमला मिर्च डाल दी है। शिमला मिर्च को तो बस एक मिनट के लिए ही पकाना है, क्योंकि इससे ज़्यादा पकाएंगे तो ये बिल्कुल गल जाएंगे। और ये देखिए एक मिनट हो गया है इसको पकते हुए और सब्जियों में अच्छा क्रंचीनेस भी बाकी है और ये पक भी गई हैं। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून हमने धनिया पाउडर डाला है। इनको अच्छे से भून लेंगे मसालों को और गैस का फ्लेम लो रखेंगे मसाला डालते हुए। और मसाला अच्छे से भुन गया तब हमने इसमें फ्रोज़न मटर डाल दी है और फ्रोज़न कॉर्न डाल दी है। आप यहाँ पर मटर और कॉर्न फ्रेश भी यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास अभी फ्रेश नहीं थे तो हम मैंने फ्रोज़न वाले लिए और इनको भी मिक्स कर लिया। और अभी हमने इसमें कुछ पनीर के टुकड़े डाल दिए हैं। फ्रेंड्स, इसमें से कुछ भी अगर आपके पास ना हो ना तो आप बेफिक्र होकर स्किप कर सकते हैं। और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लिया है मसाले के साथ पनीर को, और पनीर अच्छे से कोट हो गया है मसाले में। अब हम अपने चावल डाल देंगे और आप देख रहे हैं चावल कितने खिले खिले बने हैं। ऊपर से नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितना खिला खिला pulao बना है, चिपकने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता है। बहुत ही टेस्टी बना है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और बहुत हेल्दी pulao है ये। मतलब साथ में बस आप एक इसके रायता या चटनी भी ले लेंगे ना तो भी बहुत अच्छा लगेगा। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। और पाँच मिनट बाद देखिए कितना बढ़िया pulao हमारा खिला खिला बनकर रेडी हुआ है। इसको सर्विंग बाउल में हम अच्छे से सर्व कर लेंगे। तो हमारा शाही विजटेबल पुलाव बनकर रेडी है। हरे धनिया की पत्ती से इसको गार्निश कर देंगे। फ्रेंड्स, एक बार आप इसको ज़रूर बनाकर देखना, सबको बहुत पसंद आएगा और आपका pulao एकदम परफेक्ट बनेगा। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करना फ्रेंड्स, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। Thanks for watching.